हेलो एवरीवन, डेली डाइजेस्ट में आपका स्वागत है। मेरा नाम अपर्णा अमन है। इस वीडियो में हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो महिलाओं से जुड़ा एक बहुत संवेदनशील मामला है। संवेदनशील इस केस में कि ये महिलाओं के गुप्तांग से जुड़े कैंसर से रिलेटेड बात है। पर ये मुद्दा जो मैंने लिया है ये हमारे लिए खुशी का विषय है। खुशी का विषय इसलिए कि पहली बार भारत ने अपने खुद के दम पे इस कैंसर के ट्रीटमेंट का वैक्सीन ढूंढ लिया है। ठीक है, इस वीडियो में हम इस वैक्सीन के बारे में जानेंगे, ये वैक्सीन क्या है, किसने बनाया, इस वैक्सीन के बनने के बाद महिलाओं को किस तरह से फ़ायदा होने वाला है, साथ ही जो सर्विक कैंसर है ये डिजीज़ क्या है, कितनी बड़े स्तर पे जो है इसका प्रभाव देखने को मिलता है, इन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। सो, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है C E R V A V A C means cervical cancer vaccine. आइए डिस्कस करते हैं। सो, सर्विक्स की अगर मैं बात करूं तो ये वुमेन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का जो मेन कंपोनेंट है यूट्रस, इसका सबसे लोअर मोस्ट पार्ट है, सबसे निचला हिस्सा है। ठीक है, और इसमें प्रायः क्या होता है, अगर ट्यूमर जनरेट हो जाता है तो एक नया डिजीज देखने को मिलता है महिलाओं में जिसको Cervical कैंसर बोलते हैं। ठीक है, ट्यूमर क्या होता है हम जानते हैं कि वैसे सेल्स होते हैं जो बॉडी के रेगुलर सेल्स नहीं होते हैं, बल्कि ऐसे सेल्स होते हैं जो बॉडी को अंदर से डैमेज करते हैं। और ये सेल्स इतनी तेजी से बढ़ते हैं कि हमारे खुद के सेल्स को ये मार के एक पूरा नया स्ट्रक्चर क्रिएट कर देते हैं जो काफ़ी डेडली भी हो सकता है। अगर इनिशियल स्टेज में डिटेक्ट नहीं होता है तो कैंसर जो है जानलेवा काफ़ी होती है। ठीक है, अब इसके लिए जो वैक्सीन बना है ये vaccine serum institute of India के द्वारा बनाया गया है और इसको नाम जो है C E R V A V A C दिया हुआ है। ठीक है, अब सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को आप जानते हैं, कोविड वैक्सीन बनाने में, उसके डिस्ट्रीब्यूशन प्रोडक्शन में, कोविड को भारत से ख़त्म करने में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बहुत मदद की है। ठीक है, अब हमारे लिए गर्व की बात इसलिए है कि ये पहला टाइम है जब भारत में इस Cervical कैंसर के लिए एक वैक्सीन बन गई है। और वैक्सीन को लॉन्च भी कब किया गया वो याद रखिएगा, इसको नेशनल गर्ल चाइल्ड डे के पर लॉन्च किया गया जो कि जनवरी 24 को मनाया जाता है। ठीक है, अब ये वैक्सीन जो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी के मदद से बनाया है, ठीक है। और अभी शुरुआत में सबसे पहले ये जो वैक्सीन है ये गर्ल्स को दी जाएंगी जिनकी उम्र जो है वो 9 से 14 वर्षों के बीच में है, ठीक है। और इसका जो प्राइस है इस वैक्सीन का वो 200 से 400 रुपए पर डोज होगा। अब आप एक बात आपके दिमाग में आ रही होगी कि क्या इससे पहले Cervical कैंसर को लेके कोई वैक्सीन नहीं थी, या अगर थी तो क्यों ये जरूरत पड़ा कि एक नई वैक्सीन लानी पड़ी। सो आप ये जान लीजिए कि इससे पहले जो है एचपीवी वैक्सीन का इस्तेमाल होता था Cervical कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए। प्रॉब्लम ये थी कि ये वैक्सीन हम बनाते नहीं थे बल्कि बाहर से मंगवाते थे और इस वजह से ये काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ती थी। कैसे? सो एक डोज एचपीवी वैक्सीन का एक डोज जो है वो 3500 से 4000 रुपए का कॉस्ट पड़ता है। आप सोचिए कहाँ 4000 कहाँ 400 रुपए, 10 गुना ज़्यादा कॉस्ट अभी पड़ता था। हमारे यहाँ जो वैक्सीन बनी वो इंडिजिनस है, अवेलेबिलिटी ज़्यादा होगी, साथ ही पॉकेट फ्रेंडली और कॉस्ट इफेक्टिव है। क-, ऐसा नहीं होगा अब कि कोई गरीब बच्ची है, कोई गरीब महिला है, उसको पैसे की कमी के कारण Cervical कैंसर से जूझना पड़ेगा या उसकी डेथ हो जाएगी, ठीक है। अब Cervical कैंसर की बात करें तो सर्विक्स में होने वाले, अ, ट्यूमर को Cervical कैंसर कहते हैं। अभी पूरे वर्ल्ड में एक चौथाई जो मृत्यु होती है कैंसर से के द्वारा वो Cervical कैंसर उसका केस होता है। अब वुमेन्स में चार तर, चार तरह के जो है कैंसर होते हैं, लंग्स का होता है, ब्रेस्ट का होता है, सर्वाइकल का कैंसर होता है, ठीक है। इसमें चौथा सबसे बड़ा कैंसर का कैटेगरी जो है Cervical कैंसर है। पूरे विश्व में अभी 1.25 लाख महिलाएं ऐसी हैं जो Cervical कैंसर से जूझ रही हैं, ठीक है। और इंडिया में 75,000 से भी ज्यादा वुमेन्स का डेथ हो चुका है इस Cervical कैंसर के कारण। तो आप सोच सकते हैं ये कैंसर कितना डेडली है, ठीक है। अब according to W H O, W H O ने एक इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन ऑफ डिजीज रिपोर्ट जारी की थी, ठीक है, जिसमें इन्होंने बात किया था कि 65,978 इंडियन की जो वुमेन है इनको Cervical कैंसर देखा गया है इनमें 2005 से, सिर्फ 2015 में, सॉरी, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार लगभग 66,000 भारतीय महिलाओं में 2015 में Cervical कैंसर देखा गया। अब ये जो नंबर है ये 2017 में यानी कि 2 वर्षों में ये बढ़कर 75,000 से भी ज्यादा हो गया।
और ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि 2025 में ये जो संख्या है ये पचासी हजार के भी ज़्यादा पार चली जाएगी। सो, अगर कोई ऐसा डिजीज जो एक इतने वाइटल ऑर्गन में हो रहा है और उसके लिए अगर आपके स्वदेशी निर्मित वैक्सीन बन जाए जो कि बाहर से मंगवाए गए वैक्सीन से 10 गुना ज़्यादा सस्ता है, तो ये एक तरह से भारतीय महिलाओं के लिए वरदान साबित होगा। और ये संभव हुआ है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा। इस टॉपिक में इतना ही था। धन्यवाद।